अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है जहांगीर जाड़ी और आज के इस tutorial में हम देखेंगे किस तरीके से हम jetpack Compose में images को लोड करवा सकते हैं। हम देखेंगे किस तरीके से ड्रॉएबल के थ्रू और नेटवर्क के थ्रू दोनों ही तरीके से हम images को लोड करेंगे अपने पास। तो सबसे पहले अपने पास एक ब्लैंक प्रोजेक्ट बना लेते हैं। मैंने पहले से ही बना रखा है, तो ये हमारा पास ये एक ब्लैंक प्रोजेक्ट है। इसके अंदर सबसे पहले हम देखते हैं कि किस तरीके से हम अपनी images को शो करा सकते हैं अपनी ऐप के अंदर। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ एक कॉलम बना लेता हूँ। इसके बाद हमें अगर images को लोड कराना है ड्रॉएबल के थ्रू, तो इसके लिए हमारे पास एक कंपोजेबल फंक्शन होता है बाय डिफ़ॉल्ट, इसका नाम है इमेज। इमेज के अंदर हमारे पास कुछ डिफरेंट तरह के फंक्शंस मौजूद हैं। मींस के हमारे पास कुछ फंक्शंस ऐसे हैं जो पेंटर लेते हैं, मींस के इसमें हम अपना ड्रॉएबल वगैरह पास कर सकते हैं। कुछ है इमेज वेक्टर, जो हमारी इमेज वेक्टर वाली इमेजेस होती हैं वो, और कहीं कहीं जगह पर हम अपना इमेज बिटमैप भी पास कर सकते हैं। तो हम चूज़ करेंगे फर्स्ट वाला फंक्शन। पेंटर में हम यहाँ लिखेंगे पेंट रिसोर्स, और मैंने यहाँ पे अपने प्रोजेक्ट में पहले से दो इमेजेस डाल रखी हैं, तो मैं उन्हीं को यूज़ करूँगा। यहाँ मैं कहता हूँ एंड्रॉयड, ठीक है। कंटेंट डिस्क्रिप्शन में हम फ़िलहाल नल डाल देंगे, अदरवाइज़ यहाँ पे जो आप इंफॉर्मेशन डालना चाहें इमेज के मुतालिक वो डाल सकते हैं। अच्छा जी, अब मुझे अब इसको रन भी कर लेते ताकि हमें साइड बाय साइड नज़र भी आता रहे चीज़ें। तो ये हमारे पास हमारी इमेज लोड हो गई है ड्रॉएबल के थ्रू। अब हमारे पास इमेज हमारी लोड तो हो गई है, लेकिन अगर हमें इसको थोड़ा प्रॉपर्टीज़ देनी हो, मींस के स्केलिंग करनी हो, तो वो हम किस तरीके से करेंगे। सबसे पहले तो अगर हमें इसको हाइट वगैरह चेंज करनी है तो हम यहाँ पे सिंपली मॉडिफाई यूज़ करेंगे, और अगर सपोज़ करें हम इसको अगर हाइट देनी है तो हम इसको हाइट दे सकते हैं 200.dp के थ्रू। वैसे हम इसको हाइट दे सकते हैं, और इसी तरीके से हम डॉट लगाकर इसको फिल मैक्स विड्थ भी दे देते हैं। इसको वापस से रन करते हैं तो इमेज आपने देखा इसकी हाइट चेंज हो गई, लेकिन मैंने जो इसको फिल मैक्स विड्थ किया हुआ है वो प्रॉपर्टी अप्लाई नहीं हुई। उसकी वजह यह है कि ये जो इमेज का एक्चुअल साइज़ है वो यही है, और क्योंकि मैं इसको फिल मैक्स विड्थ कर रहा हूँ तो वो पूरी जगह ऑक्यूपाई नहीं कर पा रहा। उसके लिए हमारे पास एक प्रॉपर्टी होती है इमेज के अंदर, जिसे हम कहते हैं कंटेंट स्केल। कंटेंट स्केल के अंदर मज़ीद फिर हमारे पास प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जैसे कि हमें अगर क्रॉप करना है तो मीन्स कि ये पूरी जगह को ऑक्यूपाई कर लेगा और इमेज को थोड़ा जूम कर लेगा। अगर हम क्रॉप यूज़ करते हैं तो देखिए कि इससे क्या करता है।
ज़्यादातर क्रॉप ही यूज़ होता है क्योंकि इससे इमेज जूम हो जाती है और वो स्ट्रेच नहीं होती। अब ये देखें इमेज जूम होके नज़र आ रही है तो और उसने पूरी जगह भी ऑक्यूपाई कर ली है। अगर क्रॉप की जगह हम इसका यूज़ कर लें फिल बाउंस, तो ये देखिए इसे क्या करता है, ये इमेज को स्ट्रेच कर देगा। और स्ट्रेच इमेज थोड़ी सी अजीब सी लगती है तो हम इसलिए यहाँ पे क्रॉप ही यूज़ करते हैं। और इमेजेस में अगर हम जाएँ तो इसमें मज़ीद हमारे पास कुछ प्रॉपर्टीज़ है, जैसे कि अल्फ़ा, अगर आप इसको ओपेसिटी देना चाहें, अलाइनमेंट दे सकते हैं, मॉडिफायर हमने पहले ही दे दिया है, और पेंटर जिसमें हमने अपना ड्राइबल पास किया है, और कलर फिल्टर अगर आप कलर वगैरह के लिए कुछ करना चाहें तो। ये हमने जो इमेज लोड किया है वो बेसिकली हमारे पास ड्राइबल के थ्रू यूज़ किया। अब सपोज़ करें हमें अगर इमेज को लोड करना है, जो कि नेटवर्क इमेजेस हम जिसे कहते हैं कि हम इंटरनेट के थ्रू इसमें इमेजेस अगर लोड करना चाहें तो वो हम कैसे करेंगे। तो उसके लिए हमारे पास दो तरीके हैं, या तो आप अपनी खुद की लाइब्रेरी बना लें अगर आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम है, या फिर जो बनी बनाई लाइब्रेरी है जो कि गूगल भी रिकमेंड करता है और काफ़ी अच्छी लाइब्रेरी है, jetpack compose के ऊपर बनी है, जिसका नाम है कॉइल, वो हम यूज़ करेंगे। तो हम इसको खोल लेते हैं ब्राउज़र में। ये है हमारे पास लिंक कॉइल का, जो कि बेसिकली इमेज लोडिंग की लाइब्रेरी है jetpack compose के लिए। सिंपली हमें इसको कॉपी कर लेना है और इसे हमने पेस्ट कर देना हमारे ग्रेडल के अंदर। यहाँ हम से इसको पेस्ट कर देते हैं, सिंक कर लेते हैं। अच्छा जी, अब हम यहाँ अपना फंक्शन बना लेते हैं जिसको हम कहते हैं नेटवर्क इमेज। इसके अंदर हम दो पैरामीटर्स पास कर देते हैं, एक हम मॉडिफायर, दूसरा इमेज URL। Image URL यकीनी तौर पर हमारे पास स्ट्रिंग होगा तो वो हम यहाँ पे कर लेंगे। अब हमारे पास नेटवर्क इमेज को लोड करने के लिए एक फंक्शन होता है एसिंक इमेज, जो कि कॉइल हमें प्रोवाइड करता है, वो हम इसको यूज़ कर लेते हैं। मॉडल में हमारे पास दो चीज़ें होती हैं। पहले हम पहली चीज़ देखते हैं, हम यहाँ पे इमेज URL पास कर देते हैं और फिर कंटेंट डिस्क्रिप्शन वो आप अपने मुताबिक यहाँ पे डाल सकते हैं। ठीक हो गया। और इसी तरह फिर हम यहाँ पे मॉडिफायर भी डाल देते हैं। इसको हम अपने पास कॉल करा लेंगे। इसी के नीचे यहाँ हम अपना मॉडिफायर पास कर देंगे। मॉडिफायर को हम कुछ प्रॉपर्टीज़ दे देते हैं, जैसे कि उसको हम कह देते हैं फिल मैक्स विड्थ फ़िलहाल के लिए, और उसके अलावा इमेज URL में हम पास कर देते हैं स्ट्रिंग। और स्ट्रिंग क्या है हमारे पास, कोई भी हम नेट से एक इमेज उठा लेते हैं जो क्या है ये। अब अगर हम इसको लोड करना चाहें तो हम सिंपली फंक्शन को कॉल करा के इसमें अपना URL पास कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमारे पास ये चीज़ लोड हो गई। अच्छा, कभी कभी ये प्रॉब्लम करती है क्योंकि अगर आपने यहाँ परमिशन नहीं दी तो ये कभी कभी प्रॉब्लम करती है। तो अच्छा है कि अगर हम इसको परमिशन इंटरनेट की दे दें तो वो इंटरनेट से फिर वो इमेजेस को उठाने में आसानी होती है। ठीक हो गया, ये हमने इसको परमिशन भी दे दी। अच्छा, अब हम चाहते हैं कि अगर हमें इमेज के ऊपर कुछ प्रॉपर्टीज़ अप्लाई करनी है, मीन्स अगर मुझे इसकी जगह साइज़ देना हो तो मैं यहाँ साइज़ दे सकता हूँ, या 80 कर लेते हैं। और अगर मैं चाहूँ तो इसका अगर मुझे शेप चेंज करना है, मीन्स अगर मैं चाहता हूँ कि सर्किल शेप हो जाए तो मैं इसको ऐसे कर सकता हूँ। तो फिर मेरे पास इमेज कुछ इस तरीके से नज़र आएगी। काफ़ी छोटा हो गया तो उसको हम 200 कर लेते हैं। अच्छा जी, ये आपने देखा कि 200 के बाद भी ये पूरी सर्किल को ऑक्यूपाई नहीं करा। उसकी वजह ये है कि इमेज का साइज़ जो हमारे पास है वो छोटा है और जो हमने मॉडिफायर का साइज़ दिया वो बड़ा रखा है। तो इसके लिए जो प्रॉपर्टी मैंने बताई थी वही यूज़ करेंगे हम। नेटवर्क इमेज में जाके यहाँ पर हम उसको स्केलिंग कर लेंगे, यहाँ पे हम कर देंगे इसको क्रॉप। तो इस तरीके से आपको प्रॉपर इमेज आपकी नज़र आ जाएगी। अच्छा जी, ये तो हो गया, हमने सिंपल इमेज लोड कर लिया। अब इसमें कुछ केसेस ऐसे हो सकते हैं कि फॉर एग्जांपल अगर आपका पाथ गलत है, फॉर एग्जांपल इसकी जगह मैं अगर इसको मैं कट कर लेता हूँ फ़िलहाल, और या मैं कुछ डमी डेटा डाल देता हूँ। डमी डेटा मीन्स के कोई इनवैलिड पाथ है। अगर मैं फिर से इसको रन करता हूँ तो देखिए यहाँ पे मुझे कुछ पता ही नहीं चला कि कोई इमेज है या नहीं है। इसके लिए हमारे पास एक चीज़ होती है जो कि हम यहाँ यूज़ करेंगे, वो है जो कि हम यूज़ करेंगे मॉडल के अंदर। अब मॉडल के अंदर आप जैसे देख सकते हैं कि इसमें एनी पास हो रहा है, मीन्स के यहाँ पे स्ट्रिंग के अलावा भी कुछ प्रॉपर्टी पास हो सकती है। तो यहाँ पे हम यूज़ करते हैं जो उसका एक बिल्डर है उसे, इमेज रिक्वेस्ट डॉट बिल्डर। अब इसके अंदर हम कॉन्टेक्स्ट पास करेंगे जो क्या होगा हमारा लोकल कॉन्टेक्स्ट डॉट करंट, इसके अंदर हमारे पास जैसे प्रॉपर्टीज़ है कुछ प्लेस होल्डर और एरर, दोनों ही देख लेते हैं। एरर कब यूज़ होना है? एरर यूज़ होना है जब हमारे पास कोई एरर आ जाए या इनवैलिड पाथ हो, तब यहाँ पे हम प्लेस होल्डर यहाँ पे एरर वाला शो होगा। तो यहाँ पे मैंने एक इमेज अपने पास रखी है प्लेस होल्डर की, वो मैं यूज़ कर लेता हूँ। और इसी तरह एक प्लेस होल्डर है, मीन्स के इमेज लोड होने में टाइम ले रही है, तब यहाँ पे क्या शो हो, तब भी यहाँ पे प्लेस होल्डर शो हो। उसके अलावा डेटा में हमारा URL आ जाएगा जो कि है इमेज URL, और साथ ही इसको कर देंगे बिल्ड। तो अब देखेंगे आप कि अगर हमारे पास कोई इनवैलिड डेटा मौजूद हो तो ये हमें एक प्लेस होल्डर दिखा देगा, और जब हमारे पास डेटा सही होगा तो ये हमें इमेज दिखा देगा। तो ये था छोटा सा ट्यूटोरियल हमारा इमेजेस के ऊपर, जिसमें हमने देख लिया कि किस तरीके से हम ड्रॉएबल के थ्रू और किस तरीके से हम नेटवर्क के थ्रू हमारी इमेजेस को अपने प्रोजेक्ट में jetpack compose में लोड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, प्रैक्टिस कीजिए और लर्निंग कंटिन्यू रखिए।